कि बालुट के दबंग सल्मान खान के गुसे से तो हर कोई वाकिफ है हर कोई जानता है कि सल्मान खान अगर किसी से एक बार नाराज हो जाते हैं तो उनकी नाराज की मिटाना काफी जादा मुश्कित होता है तो आई आपको बता दे कि सल्मान खान बीते दिनों बन्वूड डिरेक्टर और कोरियोग्राफर रेमो डुसीूजा से काफी जादा नाराश चल रहे थे सल्मान की फिल्म रेस्ट्री रिलीस हुई थी जिसे रेमो डिसूजा ने डिरेक्ट किया था लेकिन ऐसी खबरे सामने आई थी कि फिल्म के दरान सल्मान और रेमो डिसूजा के बीच कुछ अनबन हो गई थी सल्मान खान और रेमो के बीच फिल्म के कुछ सीज के कारण गर्मा गर्मी का मोहल हो गया था और दोनों के बीच लड़ाए हो गई थी इसके बाद फिल्म रेज स्री का बॉक्स ओफिस पर जो हाल हुआ ये फिल्म इतनी बुरी तरह फ्लॉप हुई कि इन दोनों के बीच बिल्कुल बातचीत बंद हो गई थी लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि सल्मान और रेमो की बीच सुला हो गई है खबरों की माने तो रेमो डिसूजा हाल ही में अपने फिल्म की शूटिंग से कुछ समय निकाल कर फिल्म भारत के सेट पर गए थे लेकिन सल्मान खान उस समय फिल्म के एक सीन में काफी जादा बिजी थे जिसके कारण वो रेमो से मिल नहीं पाई हाला कि सल्मान ने रेमो की सारी फिलिंग्स का खयाल रखते हुए उन्हें रात में अपने घर पर बुलाने का नियोता दिया बस फिर क्या था रेमो डिसूदा सल्मान खान से मिलने रात को साड़े तीन बजे उनके घर पहुँच गए माना जा रहा है कि रेमो पुरानी दुश्मनी को भुला कर पुरानी नाराजगी को भुला कर सल्मान खान को मनाने की कोशिशों में लगे हुए हैं नेक्स्ट नाइन न्यूसरूम से सुगंत की रिपोर्ट